आप देखिए यह विडियो, माया ट्यूटर पर मुफ्त कूपन कोड साइट पर बैनर में दिया गया है, अभी पंजी करन करें, फ्री में ओनलाइन क्लास लें हमारे देश में कई प्रतिभाशाली शिक्षन शिक्षक हैं, प्रहिनिया और बेरोजगार बहुत कम दरों पर कक्षाएं लगाकर जीवन यापन करते हैं, लेकिन जब कॉविड आया तो वे क्लास नहीं ले सके, इतने सारे महान शिक्षन आप्पन करें, के आगमन के साथ कई ने अपने छात्रों को खोदिया है, वेब साइट को बड़ी रकम में नहीं बनाया जा सका, लेकिन इस प्रकार के होम ट्यूशन का उप्योग शिक्षक माया ट्यूटर्स डॉट कॉम पर बहुत कम मासिक दर पर कक्षाएं लेने के लिए कर सकते हैं, य साथ ही अब आप जूम एप और गूगल मीट के जरिये लाइव क्लासेज ले सकते हैं, यह सब माया वैब पोर्टल के जरिये बड़ी आसानी से किया जा सकता है, आपके छात्रों के अलावा अन्यदूर के छात्र इस पोर्टल के माध्यम से आपको धून सकते हैं, उन्हें अपना छात्र बनाएं और कक्षाई लें, एक और विशेशता यह है कि आपको बहुत सारे चूशन चात्र मिलते हैं, इस युग में जहां शिक्षा एक व्यवसाई बन गया है, यह साबित करके कि शिक्षा केवल एक व्यवसाई नहीं है, अपने कोशल को साबित करें, बहत आए प्राप्त करें, अधिक जानने के लिए यह वीडियो दे, नियमित ट्यूशन शिक्षकों के लिए महस 250 रुपे प्रतिमाह में ऑनलाइन ट्यूशन लेने के लिए एक वैब पोर्टल तयार है, रोबोटिक्स कक्षाउं के माध्यम से आए अर्जित करें, अगर आप सि दुनिया भर के शिक्षक और संस्थान ट्यूशन लेने के लिए इस वैब पोर्टल का उप्योग कर सकते हैं, दुनिया एक ओनलाइन क्लास की तरफ बढ़ रही है, फिर आपके छातर एक ओनलाइन कक्षा में चले जाएंगे, ओनलाइन ट्यूशन क्लास लेने के लिए आप को एक वैब साइट बनानी होगी, यह बहत महंगा है, लेकिन सामान शिक्षक इस वैब साइट के माध्यम से बहुत ही कम लागत में ट्यूशन ले सकते हैं, प्रोबोर्टिक्स क्लास क्या है? प्रोबोर्टिक्स कक्षाएं एक वैब पोर्टल की मदद से आयोजित की जाने वाली कक्षाएं हैं, जो एक बार ली गई ट्यूशन कक्षाओं की डिजिटल फाइलों का उप्योग करती हैं, वेब पोर्टल पर डैनिक कक्षाओं के विडियो और नोट्स की सूची बनाएं, इनका उप्योग बाद में बिना कक्षाओं लिए छात्रों को ट्यूशन कक्षाओं देने के लिए किया जा सकता है, शिक्षकों को बाद में ट्यूशन लेने की जरुरत नहीं है, अधिक जानकारी के लिए ये कैसे काम करता है, देखें, माया वेब पोर्टल पर मैं किन विशयों की ट्यूशन ले सकता हूँ? स्कूल पाठ्यक्रम, कॉलेज पाठ्यक्रम, पश्चिमी संगीत, करनाटक संगीत, संगीत वाध्ययंत्र, नृत्य, खाना बनाना, सिलाई चित्रकारी, पी एस सी, बैंक प्रवेश कोचिंग, भाशा अध्ययन, आप लेखानकन, मनो विज्ञान, दर्शन, यह सब विशय जैस सभी विशयों में कक्षाएं ले सकते हैं, शिक्षक छात्रों से फीज कैसे लेते हैं, फीज सीधे छात्रों से ली जानी चाहिए, इसके लिए शिक्षक के प्रोफाइल पर शुल्क भुगतान करने वाला बैंक खाता और पैमेंट वालेट क्यू आर कोड प्रदर्शित करन के विकल्प हैं, क्या मुझे माया ट्यूटर को छात्र शुल्क में से कोई कमीशन देना होगा? नहीं, इस वेब पोर्टल का उप्योग करने के लिए शिक्षकों से केवल किराया लिया जाता है, शिक्षकों से कोई अन्य शुल्क नहीं लिया जाता है, माया पोर्टल के में छानकारी के लिए मूल्य देखें क्या मुझे भुब्टान करने से पहले डेमों मिल सकता है जी हाँ बिल्कुल आपको साथ दिन का डेमों मिलेगा शिक्षकों के लिए डे zigaka करने के लिए क्राप्त के लिए यदि सक्षम पहले इन से डिनों के लिए अज़ी सुविधाओं के साथ देमो प्राप्ट होगा मत भूलो एक शिक शक हैं तो केवल पहली बार शिक शक के के रूप में पंजी करन करें यदि आप एक छात्र के रूप में पंजी करन करते हैं तो आप इस पोर्टल पर पढ़ाने में सक्षम नहीं होंगे शिक्षक का पंजी करन कैसे करें डेमो कैसे प्रापत करें अगर आप शिक्षक हैं तो यहां शिक्षक के रूप में पंजी करन पहले इस फॉर्म को भारेइन नियम और शरते सुवीकार करें रज इसतापर ख्लेक करें अपने मेल पर जाने के बाद माया ट्यूटर सक्रियण मेल खोलें सक्रियर लिंग पर ख्लेक करें बैंबर लॉगिन का चैन करने के बाद अपना मेल आईडी और पास्वर्ट दर्ज करें और फिर लॉगिन करें यह आँ, गूगल के साथ लॉगिन चुने देमो अब तैयार है, अपनी प्रोफाइल संपादित करें यह विडियो देखें, अपना पार्थ्यक्रम और मॉड्यूल बनाएं डेमो के बाद माया वेब पोर्टल का उप्योग करने के लिए शेकशकों के लिए क्या दर है? खृपिया यह कीमत देखें इस पोर्टल पर कितने पार्थ्यक्रम सुची बद किये जा सकते हैं? पार्थ्यक्रम असी मित के रूप में सुची बद किया जा सकता है इस पोर्टल में कितने छात्रों को जोड़ा जा सकता है आप असी मिद छात्रों को जोड़ सकते हैं क्या इस पोर्टल में लाइव क्लास लेने की कोई सुविधा है आप यूट्यूब लाइव विडियो लिंक को सूची बद करके लाइव क्लास ले सकते हैं अभी रजिस्ट करें और अधेक जानकारी के लिए देमो आजमाएं। पाठ्यक्रमों को सूची बद करने में मेरी सहायता कौन कर सकता है। एक बार शिक्षक बंजीकृत हो जाने के बाद पाठ्यक्रम की सूची कैसे बनाएं। पीडिएफ कैसे सूची बद करें और लाइव क्लास कैसे लें। इस पर हर जगह वीडियो होंगे। आए इन वीडियो को देखें और पाठ्यक्रम की सूची बनाएं। मैं एक छात्र हूं। क्या मुझे माया पोर्टल पर शुल्क देना होगा। नहीं। यह छात्रों के लिए सौ प्रतिशत मुफ्त है। छात्र शिक्षक और पाठ्यक्रम पा सकते हैं। लेकिन ट्यूशन फीज सीधे शिक्षकों को देनी होगी। मैं एक शिक्षक और एक छात्र के रूप में पाठ्यक्रम कैसे ढूंड सकता हूं। पाठ्यक्रम का नाम शिक्षन विशय। संस्थान का नाम और स्थान के लिए यहां खोजें। यहां अपना मोबाइल नंबर या मेल आईडी दर्ज करें। स्थान दर्ज करें और खोजें। अब आप चयनित क्षेत्र में शिक्षक पा सकते हैं। यदि आपको इस क्षेत्र में शिक्षक नहीं मिलते, तो अन्यस्थानों के नामों से खोजें। वर्तमान शिक्षकों का वैब पोर्टल खोलें। अब आप इस शिक्षक का संपर्ख पता। WhatsApp नमबर और पाठ्यक्रम की जानकारी देख सकते हैं। यहां आप सीधे शिक्षकों के WhatsApp पर चैट कर सकते हैं। यहां शिक्षक यहां मेल द्वारा ट्यूशन की जानकारी मांग सकते हैं। लेकिन अगर आप शिक्षक की जानकारी नहीं देख पा रही हैं। तो आपको पंजी करन या लॉग इन करने की आवश्यक्ता है। एक रजिस्टर क्या है? लॉग इन क्या है? यदि आप इस वेब पोर्टल पर पहली बार जा रहे हैं, तो आपको पंजी करन करना होगा। यदि आप एक छात्र हैं, तो आपको यहां एक छात्र के रूप में पंजी करन करना होगा. मत भूलो, यदि आप एक छात्र हैं, तो केवल पहली बार एक छात्र के रूप में पंजी करन करें. यदि आप एक शिक्षक के रूप में पंजी करन करते हैं, तो आप इस पोर्टल पर अध्यान नहीं कर पाएंगे, सबसे पहले, छात्रों को यहां पंजी करन करना होगा, इन सभी फॉर्म को भरें, आपके मेल पर जाने के बाद, माया ट्यूटर एक्टिवेशन मेल खोलें, एक्टिवेट लिंक पर ख्लेक करें, अब पूरा हो गया है, अब आप अपनी मेल आइडी और पासवर्ट डालकर लॉग इन कर सकते हैं, चयान करें, मेमब पहुझ, अपनी मेल आइडी और पासवर्ट से लॉग इन करें, या गूगल के साथ लॉग इन का चयान करें, उन विशयों और शिक्षकों को खोजें जिनकी आपको आवश्यकता है, इसके लिए य झाल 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 झाल